हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग दोस्तों। G S WALE BHAIYA आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर जीएस की फुल प्रिपरेशन कराते हैं जो किसी भी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है। हम लोग दोस्तों चाहे एसएससी हो, बैंक, रेलवे, पुलिस हो, पेट हो, डिफेंस हो, एसआई हो या टीचिंग की वैकेंसी हो, RO ARO, यहाँ तक कि स्टेट PCS के प्री एग्जाम भी हम लोग तैयार करवाते हैं। तो दोस्तों अब हम लोग पढ़ रहे थे मौलिक अधिकार के संबंध में, जिसमें हम लोग 100 एमसीक्यूज लगा चुके हैं मौलिक अधिकारों के संबंध में। अब हम लोग 64 क्वेश्चन One Liner देखते हैं दोस्तों। इसका आंसर हम छिपा लेंगे, हम लोग इसी तरीके से आंसर करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो संविधान के किस अनुच्छेद में कानून के समक्ष समानता तथा कानून के समान संरक्षण का प्रावधान है? तो कानून के समक्ष समानता दोस्तों अनुच्छेद 14 में दिया। दोस्तों मूल अधिकार किन पर निर्बंधन स्वरूप है? मतलब राज्य की कार्यपालिका और विधायिका पर निर्बंधन लगाती है। तो दोस्तों राज्य की विधायी और कार्यपालिका शक्ति पर निर्बंधन है दोस्तों। मौलिक अधिकार कब निलंबित किया जा सकता है? तो आपातकाल के दौरान निलंबित किया जा सकता है। आप लोग वीडियो स्टॉप करके आंसर खुद से दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। खुद से देने का प्रयास, खुद से सोचिएगा क्या हो सकता है इसका आंसर, फिर आंसर मिलान करिएगा दोस्तों, ठीक है। इससे आपका ही लाभ होगा दोस्तों, ठीक है। नहीं तो आंसर ऐसे हम बताएँगे, आप लोग देखते चले जाएँगे, कम लाभ होगा। अगला है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? अनुच्छेद 12 से 35। समानता का अधिकार किन अधिकारों में वर्णित है? अनुच्छेद 14 से 18। संविधान के किस भाग को भारत के नागरिकों का अधिकार पत्र या मैग्ना कार्टा कहा जाता है दोस्तों? तो भाग 3 को कहा जाता है, ठीक है, मौलिक अधिकारों को। भारतीय संविधान के प्रारंभ में कुल कितने मौलिक अधिकार थे? भारतीय संविधान के प्रारंभ में 7 मौलिक अधिकार थे कुल। संपत्ति का अधिकार किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा मूल अधिकार से विधिक अधिकार में हस्तांतरित कर दिया गया दोस्तों? 44वां संविधान संशोधन 1978 के द्वारा इसको भाग 12 में वित्त, संपत्तिवाद और संविदाओं में इसको शामिल कर दिया गया था अनुच्छेद 301 के तहत, ठीक। सर्वप्रथम मौलिक अधिकारों पर पूर्ण संवैधानिक स्तर प्रदान करने वाला कौन सा देश था? तो कौन सा देश था दोस्तों? अमेरिका था। अमेरिका में ही सबसे पहले मौलिक अधिकारों को लागू किया गया था दोस्तों, ठीक है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 12 और 36 किसकी परिभाषा दी गई? तो मौलिक राज्य की परिभाषा दी गई, ठीक। केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त कौन सा मौलिक अधिकार? हम लोग 50 बार पढ़ चुके हैं, 15, 16, 19, 29 और 30 दोस्तों, ठीक, ये हो जाएगा। वह अनुच्छेद जिन्हें साथ मिलाकर पढ़ने से प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद शब्द को समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार परिभाषित करने की उच्चतम न्यायालय को शक्ति प्राप्त हुई है। हम लोग ऑब्जेक्टिव में भी पढ़ चुके हैं अनुच्छेद 14 और 16। बहुत बढ़िया। क्या भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक अधिकार अमेरिका की भांति त्यागने योग्य है? हम लोग मूल अधिकार की विशेषताओं में पढ़ चुके थे कि भारत में जो मौलिक अधिकार प्रदान किया गया है वो त्यागने योग्य नहीं है दोस्तों, ठीक है। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जिसके द्वारा विधान सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता, बहुविकल्पी में भी पढ़ चुके हैं, अनुच्छेद 14 है, शक्तियों का मनमाना प्रयोग नहीं किया जा सकता है दोस्तों। अनुच्छेद 12 और 36 में परिभाषित राज्य में क्या-क्या सम्मिलित है? 12 और 36 में राज्य में कौन-कौन सी चीजें आ जाती हैं?
संघ की सरकार और संसद आ जाती है, राज्य की विधानमंडल और राज्य सरकार आ जाती है, स्थानीय प्राधिकरण आ जाते हैं और अन्य प्राधिकरण आ जाते हैं, ये चीज़ें दी गई हैं। भारत में नागरिकों के मौलिक अधिकारों में संशोधन संसद कर सकती है, ठीक है, संशोधन कर सकती है, लेकिन नकारात्मक संशोधन दोस्तों नहीं कर सकती है, ठीक। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण के विरुद्ध मौलिक अधिकार संबंधित, बच्चों के शोषण के विरुद्ध अनुच्छेद 24 में, तेईस चौबीस में बोलिएगा, ठीक है, तेईस में तो दुर्व्यापार, बेगार और बलाश्रम की मनाही है, चौबीस में है चौदह वर्ष तक के कम, ठीक दोस्तों, ये ध्यान दीजिएगा। किस वाद ने संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया? केशवानंद भारती में, ठीक। अनुच्छेद सत्रह अस्पृश्यता निवारण संबंधित है। अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति को किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक अधिकार दिया गया? अनुच्छेद सत्रह के तहत, ये भी पढ़ चुके हैं हम लोग। भारत का संविधान स्पष्ट रूप से प्रेस की स्वतंत्रता की व्यवस्था नहीं करता, परंतु यह स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में अंतर्निहित है? अनुच्छेद उन्नीस एक ए में वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत इसको समाहित किया गया है दोस्तों। उन्नीस सौ पचासी में Indian Express newspaper versus Bharat Sangh case आया था, जिसके तहत वाक प्रेस की स्वतंत्रता को वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के तहत रखा गया दोस्तों। संविधान में स्पष्ट रूप से नहीं है, लेकिन संविधान के मतलब संसद के कानून से इसको शामिल किया गया, ये ध्यान देना है। उच्चतम न्यायालय के अनुसार निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय झंडा फहराना किस प्रकार का मौलिक अधिकार है? निजी झंडा फहराना है तो वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अनुच्छेद उन्नीस वन ए। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति के विदेश यात्रा का अधिकार? अनुच्छेद 21। गरिमामयी जीवन जीने का अधिकार के अंतर्गत 1978 में मेनका गांधी के केस में ये दिया गया था दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान देना है। चंपकम दोराई राजन बनाम मद्रास राज्य उन्नीस सौ इक्यावन का मामला किस मौलिक अधिकार को वर्णित करता है? तो दोस्तों अनुच्छेद पंद्रह चार भेदभाव के विरुद्ध अधिकार, भेदभाव के विरुद्ध अधिकार के तहत इसको वर्णित करता है दोस्तों। पंद्रह चार में क्या कहा गया दोस्तों? जैसे पंद्रह तीन में कहा गया है कि महिलाओं और बालकों के लिए संसद विशेष प्रावधान कर सकती है। पंद्रह चार में एस सी, एस टी और सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण का प्रावधान करती है दोस्तों, ठीक है। तो इससे संबंधित चंपकम दोराई राजन वाला केस, ये ध्यान दीजिए, नया क्वेश्चन मिला, इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक। इस अनुच्छेद में विधि की सम्यक प्रक्रिया का सिद्धांत नहीं था, तो अनुच्छेद 21 में दोस्तों, ठीक है, विधि की सम्यक प्रक्रिया निहित है। अब देखिए विधि का शासन अलग है, विधि का शासन ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है, विधि के समान संरक्षण अमेरिका के संविधान से लिया गया है, ये हम लोग पढ़ चुके हैं अनुच्छेद 14 में, लेकिन विधि की सम्यक प्रक्रिया अनुच्छेद 21 में नहीं था, ये ध्यान दीजिएगा। और विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया अनुच्छेद 21 में जापान के संविधान से लिया गया, ठीक। न्यायालय को न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति प्रदान करने वाला कौन सा अनुच्छेद है? न्यायिक पुनर्विलोकन अनुच्छेद 13 है दोस्तों, ठीक है। तेरह में ही तो कहा गया है कि संसद या राज्य विधानमंडल के द्वारा बनाया गया कोई भी कानून यदि मौलिक अधिकारों को सीमित या शून्य घोषित करता है तो वह वह बनाया गया कानून उसी मात्रा तक अवैध घोषित होगा जिस मात्रा तक वह मौलिक अधिकारों को शून्य व सीमित करता है दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान देना है। न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति किन न्यायालय को प्राप्त है? न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति उच्चतर न्यायालय को, मतलब सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोस्तों। निजता का अधिकार किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 21 में पुट्टा स्वामी केस में कहा गया कि निजता का अधिकार मौलिक अधिकार होगा। संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य को महिलाओं तथा बच्चों के लिए विशेष उपबंध बनाने की शक्ति दी गई? हम लोग पढ़े थे, अभी वो, अभी बात हुई थी पंद्रह तीन में दोस्तों, ठीक है। अनुच्छेद भूत लक्ष्य विधान दोहरे दंड की मनाही और आत्माभिशंसन से संरक्षण प्रदान करता है, तो अनुच्छेद 20, ठीक है, 20 में है, ठीक है दोस्तों। ये हम लोग पढ़ चुके हैं अपराधों के दोष चिन्ह के संबंध में संरक्षण। उच्चतम न्यायालय ने कहा कि पिछले वर्गों के ना, पिछले वर्ग, पिछड़े वर्गों के निर्धारण के लिए जाति को प्रमुख आधार बनाया जा सकता है, तो इंदिरा साहनी केस में उन्नीस सौ बानवे में। पदोन्नति में अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण की व्यवस्था किस अनुच्छेद में है? इंदिरा साहनी केस में मना कर दिया गया था, लेकिन संसद ने सतहत्तरवां संविधान संशोधन 1985 में इसको अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह पांच में जोड़ा दोस्तों, सॉरी सोलह पांच नहीं, सोलह चार ए में जोड़ा था दोस्तों, है कि नहीं? सोलह चार ए में जोड़ा है पदोन्नति में आरक्षण, ये ध्यान दीजिए। और सोलह चार बी में बैकलॉग है, ठीक, ये ध्यान दीजिएगा। सेवा का अधिकार किस देश से प्रारंभ हुआ? तो सेवा का अधिकार ब्रिटेन से प्रारंभ हुआ दोस्तों, ठीक है। विधि का शासन किस वाद में आधारभूत ढांचा घोषित किया गया था? तो मिनर्वा मिल्स बनाम भारत संघ 1980 दोस्तों, ये नया क्वेश्चन है, तुरंत नोट करिएगा। विधि के समक्ष समता तथा विधि के समान संरक्षण किन देशों से प्रेरित है? विधि के समक्ष समता ब्रिटेन से और विधि के समान संरक्षण अमेरिका से, ठीक। प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत अनुच्छेद 14 में वर्णित है। मनमानेपन के विरुद्ध संरक्षण किस अनुच्छेद में है? कोई भी सत्ता अपने पास जो उसको शक्तियां प्राप्त हैं उसका मनमाना प्रयोग नहीं कर सकती है, तो अनुच्छेद 14 हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। मानव दुर्व्यापार, बेगार और बलात्श्रम को किस अनुच्छेद के तहत निषेधित किया गया है? तो अनुच्छेद 23 के तहत। निवारक निरोध के तहत अधिकतम गिरफ्तारी 3 माह तक हो सकती है, ठीक। नागरिकों के संपूर्ण भारत में अबाध रूप से संचरण करने का अधिकार पर निबंधन किन आधारों पर लगाए जा सकते हैं? तो दो आधार पर लगाए जा सकते हैं, आप कहीं भी नहीं घूम सकते हैं, दो आधार पर। कौन कौन से? अच्छा, अबाध रूप से घूमने फिरने की आजादी अनुच्छेद उन्नीस वन डी में दिया गया है, है कि नहीं? और जो इसके बारे में अपवाद दिया गया है वो अनुच्छेद उन्नीस वन के पांच में दिया गया है, उन्नीस वन उन्नीस पांच में दिया गया है। ये डी चौथा आता है ना, डी चार नंबर पे आता है, तो पांच में दिया गया है, पांच में अपवाद दिया गया है दोस्तों। क्या अपवाद दिया गया है कि साधारण जनता का जहां हित प्रभावित होगा वहां सभी लोगों को जाने घूमने फिरने की स्वतंत्रता नहीं होगी, और अनुसूचित जनजातियों एसटी के इस अधिकारों का यदि वहां पर संरक्षण नहीं होगा, उनके अधिकार हनन होंगे, तो वहां पर जाने के लिए मनाही की गई दोस्तों। तो क्या हो गया, साधारण जनता के हित में तथा किसी अनुसूचित जनजाति के हितों के संरक्षण के लिए अनुच्छेद उन्नीस पांच में दोस्तों, ठीक है। संविधान संशोधन के द्वारा शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार, तो शिक्षा का अधिकार छियासीवां दो हजार दो दोस्तों, ठीक, ये रट गया होगा आप लोगों को। अब देखिए, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार एक मूल अधिकार होगा दोस्तों। तो ये किस वाद में कहा गया है? ये नवीन जिंदल केस में कहा गया था दोस्तों। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, नया क्वेश्चन मिले तो तुरंत नोट करिए दोस्तों, नवीन जिंदल बनाम भारत संघ में, ठीक है, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता।
क्या आप मुझे एक भी स्वतंत्र देश दिखा सकते हैं जहाँ पृथक मताधिकार हो? अंग्रेज़ जा चुके हैं परंतु अपनी शरारत छोड़ गए हैं। यह कथन किसका है? सरदार वल्लभ भाई पटेल का। इस वाद में महिलाओं को घरेलू हिंसा से संरक्षण अधिनियम 2005 को संवैधानिक घोषित किया गया दोस्तों। बाल राज बनाम भारत संघवाद में किया गया है दोस्तों। हम लोग देखते हैं महिलाओं को घरेलू हिंसा से संरक्षण अधिनियम 2005 में अनुच्छेद 15 का तीन कहता है ना, बच्चों और महिलाओं के लिए सरकार विशेष प्रावधान कर सकती है, उसी के तहत घरेलू हिंसा से संरक्षण अधिनियम पास किया गया था। ठीक, पंथ निरपेक्षता को संविधान का आधारभूत ढांचा किस वाद में घोषित किया गया था? तो एस आर बोम्मई बनाम भारत संघ में। शिक्षा के अधिकार को जीवन के अधिकार के रूप में उच्चतम न्यायालय ने किस वाद में शामिल किया? तो किस वाद में शामिल किया था? मोहिनी जैन केस में। ठीक है दोस्तों, ये ध्यान दीजिएगा, मोहिनी जैन का बनाम कर्नाटक राज्य। जिन पर अपराध करने का अभियोग है, अनुच्छेद 20 के तहत कौन सा संवैधानिक संरक्षण प्राप्त होगा? अनुच्छेद 20 के तहत भूतलक्षी विधायन, दोहरा दंड और आत्माभिशंसन की मनाही, यही तो है। कार्योत्तर विधि से संरक्षण, दोहरे दंड की मनाही और आत्माभिशंसन से संरक्षण। ठीक, अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत किन अनुच्छेदों के संदर्भ में राष्ट्रपति को आपातकाल की उद्घोषणा के दौरान निलंबित करने की शक्ति प्राप्त नहीं है? अनुच्छेद 20 और 21 कभी समाप्त नहीं किए जा सकते। अनुच्छेद 22 के अधीन पारित विषयों को किस आधार पर जांचा जा सकता है? किस आधार पर जांचा जाएगा कि उसके जीवन जीने का अधिकार दुष्प्रभावित ना हो, तो मतलब अनुच्छेद 21 के तहत जांचा जा सकता है। ठीक है, ये सब नए क्वेश्चन है, नोट ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, इस वाद में उच्चतम न्यायालय ने यह निर्धारित किया कि तीव्र गति से विचारण या स्पीडी ट्रायल जो संविधान के अनुच्छेद 21 में अंतर्निहित है, हुस्न आरा बनाम खातून राज्य में कहा गया। हुस्न आरा खातून बनाम बिहार राज्य में कहा गया दोस्तों। ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा, ये सब इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा दोस्तों। ठीक है, किसने मूल अधिकारों को हमारे लोगों के लिए एक प्रतिज्ञा तथा सभ्य विश्व के साथ किया गया एक समझौता कहा? तो डॉक्टर राधा कृष्णन ने कहा है दोस्तों। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में विधि की सम्यक प्रक्रिया का सिद्धांत शामिल है? अनुच्छेद 21 में शामिल है। बधुआ मजदूरी उन्मूलन अधिनियम संसद ने कब पारित किया? उन्नीस सौ छिहत्तर दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द किसे संदर्भित करता है? बौद्ध, जैन और सिख को। ठीक, सिखों को कृपाण धारण करने की स्वतंत्रता का किस अनुच्छेद का स्पष्टीकरण? अनुच्छेद 25 का। ठीक, संविधान कितने प्रकार के अल्पसंख्यक वर्ग को मान्यता देता है? दो, धार्मिक और भाषाई। अनुच्छेद 19 का निलंबन आपातकाल के किन आधारों के लागू होने पर लागू होता है? आपातकाल में युद्ध और बाह्य आक्रमण पे, ठीक, बस, और सशस्त्र विद्रोह पर नहीं। आपातकाल के लागू होने पर मूल अधिकारों पर पड़ने वाला प्रभाव संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया? तो अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन और तीन सौ उनसठ दोस्तों, ठीक, ये हो जाएगा। कौन सा रिट न्यायालय किस व्यक्ति, किसी व्यक्ति अथवा संस्था को उसके दायित्वों के पालन हेतु जारी करती है? परमादेश। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किसे संविधान की हृदय आत्मा कहा? किस अनुच्छेद को? अनुच्छेद बत्तीस को। ठीक, ये ध्यान दीजिएगा। संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को अपनी मनपसंद के शिक्षण संस्थान स्थापित करने और प्रशासित करने का अधिकार देता? अनुच्छेद तीस के तहत।
व्यक्तिगत स्वतंत्रता की रक्षा हेतु उच्चतम न्यायालय कौन सा रिट जारी करती है? बंदी को प्रत्यक्ष करो, ठीक, बंदी प्रत्यक्षीकरण। अनुच्छेद 26 के तहत धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता पर किन आधारों पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है? सदाचार, लोक व्यवस्था और स्वास्थ्य के आधार पर, ठीक, सदाचार, लोक व्यवस्था और स्वास्थ्य। अपनी पसंद के व्यक्ति से विवाह करने का अधिकार अनुच्छेद 21 में है, जीवन जीने का अधिकार दोस्तों। इस तरीके से दोस्तों हम लोग चौसठ क्वेश्चन One Liner, सौ क्वेश्चन मूल अधिकार और मूल अधिकार की थ्योरी भी, उसमें भी मल्टीपल टाइम्स रिवीजन कर लिए हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं मूल अधिकार का कुछ, मूल अधिकार का टॉपिक आपका बहुत अच्छे तरीके से तैयार हो गया होगा। दोस्तों अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा इससे बाहर कहीं नहीं जाएगा, और अगर इससे बाहर जाएगा तो सबके लिए बाहर होगा, ठीक है दोस्तों। आपके सिलेक्शन पर कोई नकारात्मक प्रभाव उस चीज पर नहीं पड़ेगा कि क्वेश्चन इससे बाहर गया, इससे बाहर जा ही नहीं सकता। तो आप बेफिक्र रहिए, भरोसा कीजिए, यही तरीका है पढ़ाई का, इसी तरीके से पढ़ा जाता है। और ये सारे नोट्स हमारे खुद के रिटर्न नोट्स हैं, हैंड रिटन नोट्स इसको बनाए हैं, कई किताबों से इसको छांट कर बनाए हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप पूरा भरोसा कर सकते हैं दोस्तों, अच्छी अच्छी किताबें पढ़ेंगे तो भी आपको ऐसे तरीके से नहीं मिलेंगे, क्योंकि हमने कई अच्छी किताबों से इसको इसमें शामिल किया है दोस्तों। तो दोस्तों अगले सेशन हम लोगों का आएगा नीति निदेशक तत्व। दोस्तों हम लोग RO ARO की प्रैक्टिस सेट भी करा रहे हैं, एक एक प्रैक्टिस सेट उसको अपलोड कर रहे हैं, उसका डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ, फुल एक्सप्लेनेशन के साथ, चाहे हिंदी हो चाहे जीएस का हो, फुल एक्सप्लेनेशन के साथ उसको अपलोड करते हैं। दोस्तों RO ARO का सेशन भी आप लोग उसको देखा करिए, एग्जाम दे रहे हैं तो भी देखिए, नहीं दे रहे हैं तो भी देखिए, क्योंकि उसमें क्वेश्चंस कराए जा रहे हैं दोस्तों। अगर आप RO ARO नहीं दे रहे हैं तो हिंदी का मत नहीं कर सकते, हिंदी का मत करिए, लेकिन जो जीएस का जो क्वेश्चन आंसर कराया जा रहा है उसको जरूर देखिए, क्योंकि लगभग लगभग सभी पेपर में 19-20 का फर्क होता है। तो वो ऐसा नहीं कि RO ARO के लिए ही केवल जरूरी, सब के लिए जरूरी होता है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं सेशन आपको पसंद आया होगा। दोस्तों इसी के साथ सेशन को समाप्त किया जाता है। जय हिंद, जय भारत।